Students, now I am going to explain the question number 2, 3, 4 and 5. Okay, सारे ही questions सेमी method से होनी है, आपको method बताती हूँ कि क्या करने आपको. For example, in question number 2, आपको trapezium की, trapezium का area given है, तो आप first of all क्या करो? तो trapezium का formula note down करो, जो हमने previous class में किया था, ठीक है? क्या था वो formula? height थी, means कि ये आपका trapezium था, ठीक है? और ये एक side थी, parallel side, ये second parallel side थी, और ये h's की height थी, ये ही किया था trapezium में, ठीक है? आपको, अगर question के अंदर कुछ भी given है, area से related, तो अगर कोई भी चीज़ पूछी आपस, h, a, b, formula सेम ही रहेगा, ठीक है? आपको only values को put करना है, जो जो values आपको given है, ओकी, अभी आपके पास question के अंदर, area given है, ठीक है? sorry, यहाँ पे लिखना था, area of trapezium, area आपको given है, कितना area आपके पास? 1, 54 cm square, वो मैंने area के place पे put किया, means कि जो जो जिस चीज़ को आपको given है, उसको इसके place पे रखना है, formula को alter करने की need नहीं होती है, आपको, आप इसको put करो, और उसके बाद easily calculate कर सकते हैं, ठीक है? height आपको कितनी given है? height आपको 7 cm given है, ठीक है? A plus B, एक base कितना given है आपको? 8, और second base आपको निकालना तो इसको भी रहने दो, got it? now, जो भी number division में होता है, वो आपका multiplication में चला जाता है, ठीक है? तो 154, ये 2 कहां चला जाएगा? left side पे जाके multiply में, और जो number multiply में होता है, वो number कहां चला जाता है? आपका division में चला जाता है, okay? इस side क्या रहा जाएगा फिर? 8 plus B, got it? now, अगर आप इसको cut करके देखना चाते हो, cut कर सकते हो, ये ऐसे cut हो जाएगा इसी निए, ठीक है? so, 44 आजाएगा, 22 को जब 2 से multiply करोगी, is equal to 8 plus B, अभी देखो question कितना ज़्यादा simplified हो चुका है? simple steps के निएड़ा करने के, divide वाला number multiply में ले जाओ, multiply वाला number divide में आ जाएगा, ठीक है? cutting करो, cutting करने के बाद आपका simplified form में question हो गया, ठीक है? अभी जो B आपका, सिरफ इस side पे B रखना है, बाकी सारी जो भी number से उनको आपको left side पे shift करना पड़ेगा, और जब ये plus left side में जाएगा, तो वो negative 8 हो जाएगा, ठीक है? क्योंकि जब हम एक side से दूसरी side पे transport करते हैं, किसी भी number को अपने sign change करता है, अगर वो plus में है, तो वो minus में होता है, अगर minus में हैं, तो वो plus में हो जाता है, जैसे divide multiply में हो जाता है, और multiply divide में चला जाता है, ठीक है? तो आप इसको easily कर सकते हो,